जन्म का महीना तो चलिए जानते हैं कि जोतिश के नजरिये से आपके व्यक्तित्व में क्या छुपा है या अगर आपके प्रेमी या साथी का जन्म इस महीने हुआ हैं तो उनके स्वभाव के क्या राज हैं। साल का पहला महीना होता है जन्वरी। इस महीने लोग हर्शो लास और नए जोश के साथ नए साल का स्वागत करते हैं। ऐसे में ये उर्जा इस महीने में जन्म लेने वाले जातकों में भी देखी जा सकती है। जोतिश शास्त्र के अनुसार ऐसे जातक बेहद आकरशक, खुश मिजाज और प्रोफेशनल होते हैं। इस महीने में जन्म लेने वाले जातकों के साथ भाग्यकास साथ हमेशा रहता है। कड़ी मेहनत से इन्हें जीवन में काम्याभी प्राप्त होती है। काम हो या पढ़ाई या फिर करियर। हर जगा आपको पूरी लगन से मेहनत करना पसंद है। इनकी प्रतिभाद देखकर अन्य लोग भी प्रभावित होते हैं। हसी मजाक में बेहद माहिर ऐसे लोग अपने उपर बनने वाले मजाक को भी खूब इंजोई करते हैं। जीवन की बड़ी-बड़ी समस्याओं को भी ये हलकी में लेना पसंद करते हैं। किसी से काम निकलवाना हो तो इनसे बढ़ि लेते हैं। आपको कब, कितना और कैसे चाहिए ये दिमाग में एकदम स्पष्ट होता है। आप परिस्थितियों के अनुसार मोल्ड हो जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति आपके जीवन में विशेश महत्व रखता है तो उसे सहारा देने में आपका इगो आड़े नहीं आत अगर कमियों की बात की जाए तो जन्वरी में जन्म लेने वाले जातक कान के बड़े कच्चे होते हैं। इनके मन में किसी के प्रतीशक या वहम जल्दी घर कर जाता है। लोगों की पहचान करने की क्षमता के बावजूद ये आसपास के लोगों से ही धोखा खा जाते हैं लग लाइफ की बात करें तो आप चाहे जितनी मर्जी फ्लर्ट कर लें लेकिन अगर किसी को सच्चे मन से एक बार दिल में बसा लिया तो बस बसा लिया। आप लड़क पन में चाहे कितने भी अफेर करें लेकिन एक बार मिच्योरिटी आने पर बेहत स्मार्टली किसी एक के पल्लू से बंध जाते हैं अगर आपका जन्म जन्बरी में हुआ हैं तो आप electronic media, army, chartered accountant, lectureship या फिर software engineering आदी के क्षेत्र में अच्छा नाम कमा सकते हैं पांच, तीन, एक आपके लिए lucky number होंगे, dark blue, red और light yellow आपके लिए lucky साबित होंगे, गुरुवार, शुक्रवार और रवीवार के दिन किसी काम को शुरू करना आपके लिए लाबदायक होगा, गोमेद और blue topaz आपके लिए शुब रत्न हैं, जीवन में अगर परिशानिया आएं, तो आपको किसी गरीब लड़की की शिक्षा का खर्च उठाना चाहिए और मा सरस्वती की आराधना करने चाहिए अगर आपको ये विडियो पसंद आया, तो इसे शेर करें और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल